हेलो गाइस, स्वागत है आपका marvel future revolution की एक और वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता ही है कि टोटल आ, कुछ कुछ ही दिन बचे हैं इस game को ख़त्म होने में, और spider man से हम पूरी story पार नहीं कर पाएंगे जैसा कि लग ही रहा था। तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना game ख़त्म होने तक मैं story को ख़त्म कर ही दूँ, तो इसलिए मैं अब डायरेक्ट summary summary पे काम करूँगा और उसी पे हम खेलेंगे। तो जहाँ तक मुझे पता है अपन Midgardia में थे, और Midgardia में अपन थे रेवेस्ड प्लेन्स के अंदर, इसको अपने ख़त्म करा इसके उलिक को मार के, जो इसका यहाँ का मेन विलेन था। और फिर हम जाते हैं फॉरबिडन फॉरेस्ट में, ठीक है। फॉरबिडन फॉरेस्ट में सारा वेल ऑफ मिमिर का ही काम होता है। वेल ऑफ मिमिर वही मिमिर का कुआं, ठीक है, जो हमें वर्ल्ड ट्री सीड के बारे में बताएगा। तो यहाँ पे पूरी story वर्ल्ड ट्री सीड के बारे में चलती है। हम वेल ऑफ मिमिर तक पहुँचते हैं, वेल ऑफ मिमिर को बुलाते हैं क्योंकि वो एक बहुत बड़े ऐसे कह सकते हैं ना, बहुत जादू टोना से ही आता है वो, ठीक है ना। जब आप उस कुएं में आग सी लगाते हो तो उसमें से एक आग का बनी हुई फेस निकलती है, उसे ही मिमिर कहते हैं। वो मिमिर बताता है कि कहाँ पर है वर्ल्ड ट्री सीड, ठीक है। तो वो एक अजीब सी गुत्थी, मतलब एक अजीब सी पजल बोलता है, उस पजल का कोई मतलब नहीं निकलता, ठीक है ना। आ, सही बताऊँ तो अब इतना टाइम हो गया कि मुझे याद भी नहीं वो पजल क्या है, ठीक है। पर उस पजल का लास्ट में कुछ मतलब निकलता होगा, पर अब ऑफकोर्स सी बात है game को मैं दोबारा पार कर रहा हूँ बहुत ही ध्यान से, पर स्टिल अब मेरे पास काम टाइम है, टाइम है ही नहीं। तो जब मैंने पहली बार पार किया था तब मुझे याद ही नहीं है कि वो क्या था, ठीक है ना, उस पजल का कोई मतलब बनता है कि नहीं, ठीक है। उसके बाद फिर हम जाते हैं कर्स्ड फॉरेस्ट में। कर्स्ड फॉरेस्ट में हम पूरे डार्क एल्व्स के बारे में पढ़ते हैं। जहाँ तक कि आपको पता था जब आप इसमें थे एसगार्डियन सेटलमेंट के अंदर, तब आपको पता लगा था कि ट्रॉल के साथ साथ डार्क एल्व्स भी आ रहे हैं, डार्क बायफ्रॉस्ट थे। तो हम कर्स्ड फॉरेस्ट में पूरे डार्क एल्व्स की बात करते हैं, उनका क्या प्लान है, वो कैसे अटैक करना चाहते हैं Midgardia पे, क्यों अटैक कर रहे हैं, फलाना ढीमका पूछका। तो पता लगता है कि डार्क एल्व्स इसलिए अटैक कर रहे हैं क्योंकि उनकी उनकी जगह से भगा दिया जा रहा है। और उनकी जगह से क्यों भगा दिया जा रहा है, क्योंकि उनकी जगह हो रही है बहुत सारी ठंड, ठीक है। तो हम पता करते हैं ओहो इनकी जगह पे ठंड हो रही है इसलिए लोग इस साइड आ रहे हैं और इसलिए हम पे अटैक कर रहे हैं। फिर हम जाते हैं आईसी पिक्स के अंदर, जहां हमें पता लगता है कि ठंड इसलिए हो रही है क्योंकि जो लॉफी है, लॉफी है लोकी का पापा, ठीक है। तो लोकी के पापा जो लॉफी है, है ना, उनका, उन्होंने एक विंटर ऑफ कास्केट खोल रखा है, ठीक है। विंटर ऑफ कास्केट मान लो कि एक डब्बा है जिसको खोलने के बाद उसमें से ठंडी हवा निकली जा रही है, निकली जा रही है, एक जादू की जादुई डब्बा है, ठीक है। तो उसमें से ठंडी हवा निकली जा रही है, निकली जा रही है। इसके बीच में हम फॉरबिडन फॉरेस्ट के अंदर शायद लॉकी को हराते हैं क्योंकि लॉकी हमको धोखा देता है। कर्स्ड फॉरेस्ट में हम शायद फेनरिस को हराते हैं, है ना, फेनरिस को, या फिर उसको हराएंगे डार्क एल्व्स के आ, उसको लीडर को, यानी कि मेलेकिथ को। और फिर आईसी पिक्स के अंदर हम हराते हैं शायद मेलेकिथ। देखिए लॉकी और मेलेकिथ को तो एक साथ ही हराते हैं ना अपन, यप यप यप। तो फॉरबिडन फॉरेस्ट और कर्स्ड फॉरेस्ट में एक के अंदर हम मेलेकिथ और लोकी दोनों को एक साथ हराते हैं। पहले लोकी को हराते हैं, फिर मेलेकिथ को हराते हैं। फिर कर्स्ड फॉरेस्ट के अंदर शायद हम फेनरिस को हराते हैं और आईसी पिक्स के अंदर हम शायद किसी को नहीं हराते, नॉर्मल किसी ऐसे छोटे मोटे विलेंस को हराते होंगे। और अल्टर ऑफ विल्टर में हम हराते हैं लॉफी को।
तो हमें पता लगता है कि लॉफी ने विंटर ऑफ कास्केट खोल रखा है, जिसकी वजह से हो रही है ठंड, और ठंड की वजह से सारे लोग वही एल्स जो थे वो नीचे की साइड आ रहे थे Midgardia में। तो आइसी पीक्स उसकी वजह से पूरा ठंड से भर जाता है, ठीक है। और वहीं पे अभी हम घूम रहे हैं, यही हमारा आइसी पीक्स है, जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा ठंड से भरा हुआ है। पर ये पूरा ठंड से भरा हुआ नहीं था, यहाँ पे पेड़ थे अच्छे अच्छे, पर क्योंकि लोफी ने, ठीक है, नॉट लोकी, लोफी की बात कर रहा हूँ मैं, लोफी जो कि लोकी के पापा है, ठीक है ना, फादर है, ठीक है ना। तो उन्होंने विंटर ऑफ कास्केट खोल रखा है, एक ऐसा डब्बा जिसमें से ठंड निकलती रहती है, उस ठंड की वजह से यहाँ सब जगह ठंडा हो रहा है और सब लोग नीचे की साइड भाग रहे हैं, डार्क एल्स और ये सब भी, ठीक है ना। जहाँ तक मुझे याद है story में यही होता है। फिर हम लोफी को भी हराते हैं और लोफी को हरा के हम विंटर ऑफ कास्केट को कर देते हैं बंद, पर हम नहीं करते, उसे लॉकी करता है, ठीक है। और उसके बीच में हम फेनरिस को भी हराते हैं, ठीक है ना। फेनरिस वही कुत्ता जो कि थॉर रैग्नारोक मूवी में भी था, ठीक है ना, ब्लैक कलर का बड़ा सा कुत्ता, और प्राइम टारगेट भी है इसी एरिया का, शायद इसी एरिया का है या पता नहीं किसी एरिया का प्राइम टारगेट है, शायद इसी एरिया का, लेट मी सी, इसका प्राइम टारगेट फेनरिस, यहाँ तो इसी एरिया का प्राइम टारगेट भी है वो, तो हम उसे ही हराते हैं। और जैसे ही हम उसको हराते हैं, जिससे ही हमारा जो वो होता है, क्या कहते हैं, थॉर, वो वर्दी हो जाता है म्योलनिर उठाने के, ठीक है, वो वर्दी हो जाता है, नहीं उसमें, इसमें वर्दी नहीं होता है, पर उसमें करंट वाली पावर तो आ जाती है, वर्दी फेनरिस पे नहीं होता है, वर्दी तो लॉफी के सामने ही होता है, ठीक है। उसके बाद फिर हम जब वापस फेनरिस को हरा दिए, सब कुछ हो गया, हम आईसी पीक्स में आ गए, हमें पता लग गया कि क्या क्या चल रहा है भाई, लॉफी की वजह से सब कुछ चल रहा है। फिर हम लॉफी के पास जाते हैं, उसको हराते हैं, तो जब उसको हराते तब उसके चक्कर में लॉकी जो होता है, लॉकी हम लोगों की साइड देने के चक्कर में लॉफी से पिट जाता है, और पिटने का मतलब ऐसा पिटता है कि वो लगभग मर सा ही जाता है, पर सही में मरता है कि नहीं ये नहीं पता है, पर game के अंदर ये दिखाया गया है कि लोकी मर गया है। तो थोर उसी गुस्से में और उसी फ्रस्ट्रेशन में वर्दी हो जाता है, लायक बन जाता है म्योलनिर के, और म्योलनिर उसके पास आ जाता है। उसके बाद वो उसी से लॉफी को हराता है, ठीक है ना। पर असली बात वो लॉफी को वो नहीं हराता, हम हराते तो अपने नहीं, लास्ट में वो फाइनल ब्लो मारता है उस लॉफी को खत्म करने के लिए। उसके बाद फिर लोकी जाके विंटर, उसको विंटर ऑफ कास्केट को, यानी कि जो वो जो डब्बा होता है जिसमें ठंडी हवा निकलती होती है, उसे बंद कर देता है। उसे बंद करते ही भी लोफी वैसे, सॉरी, लोकी जो होता है वो वैसे ही अधमरा होता है, फिर उसको बंद करने के कारण वो बिल्कुल ही मर सा ही जाता है। तो थॉर कहता है कि तुम्हारी वजह से, तुम्हारे इस वर्ल्ड ट्री सीड की वजह से मेरे भाई को मैं अपनी जान गंवानी पड़ी, I hope it's worth it. तो वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि इसकी जान, मतलब इसकी जान कामयाब रहे, इसके लायक हो कि तुमने जो भी किया है वो लोकी हेल्प करो। ये कह के थॉर उड़ जाता है अपने भाई लोकी के साथ में। और फिर हम विंटर ऑफ कास्केट को लेके आ जाते हैं इसमें, हाँ, अपने omega flight में। अब उस चेस्ट को अपन खोलते हैं। अब मुझे नहीं पता वो विंटर ऑफ कास्केट ही होता है या अलग चेस्ट होता है, ये मुझे पूरा आइडिया नहीं है, पर ऑफकोर्स अपन एक चेस्ट एक डब्बे को लेके आ जाते हैं जो हमें मिमिर ने बताया था, जिसके अंदर वर्ल्ड ट्री सीड है।
ठीक है। उसके बाद क्या होता है, फिर डॉक्टर स्ट्रेंज हमारा जादू चलाता है, उस डब्बे को खोलता है, और जैसे ही उस डब्बे को खोलता है पता लगता है वर्ल्ड ट्री सीड का जो सीड है, यानी कि जो बीज है, वो कर्स्ड है, ठीक है ना। उस पर किसी ने काला जादू कर रखा है, वो रियल नहीं है, ठीक है ना। उस पर किसी ने मैजिक कर रखा है, जादू से उसको, अ, बैरियर में डाल रखा है, उसे जकड़ के रख रखा है, ठीक है ना। उस पर किसी ने काला जादू कर रखा है, वो कर्स्ड हो रखा है। तो यही थी पूरी story हमारे, अ, छोटी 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 मोटी मोटी story, छोटी छोटी नहीं मोटी मोटी ऊपर ऊपर की story Midgardia की, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ, कल हम स्टार्ट करेंगे अगली story सकार की, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, thank you, bye bye.